उनको इस योजना से जुड़ के लाभ भी मिला है, इस योजना से वो जुड़े हैं। फिलहाल आज वाराणसी की अगर बात की जाए तो यहाँ पे विकसित भारत संकल्प यात्रा का एक कार्यक्रम जिसमें प्रधानमंत्री पहुँचे हैं और इस बारे में हमारे संवाददाता जो हैं शैलेंद्र, वो हमारे साथ जुड़े हैं, उनसे जानकारी लेते हैं। शैलेंद्र, इन तस्वीरों में भी हम देख सकते हैं किस तरीके से प्रधानमंत्री ना सिर्फ बातचीत करते हुए बल्कि जानकारी भी ले रहे हैं, कैसे जो योजनाएँ हैं उनकी जानकारी दी जा रही है।
प्रधानमंत्री मोदी इस वक्त की शुरुआत होने जा रही है।
तो आपको बता दें, विकसित भारत संकल्प यात्रा के तहत वाराणसी के कटिंग मेमोरियल स्कूल मैदान में आपको बता दें इस तरह के जो स्टॉल्स हैं अलग अलग योजना को प्रदर्शित करते हुए ये लगाए गए हैं, जिस पर जो लोग हैं वो जानकारी ले रहे हैं और वहां जाकर प्रधानमंत्री ने उनसे भी जानकारी ली कि किस तरीके से योजना की वो जानकारी ले पा रहे हैं, किस तरह की पहले असुविधा उनको होती थी लेकिन अब इन योजनाओं के जरिए जो सुविधा है वो महसूस कर पा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीधे तौर पर यही कहते हैं कि जब इस देश को जब हम विकसित बनाने की बात कर रहे हैं, चार अमृत जो स्तंभ हैं उनमें ना सिर्फ महिलाएं, हमारे युवा, किसान, ये महत्वपूर्ण हैं और इनको ध्यान में रखते हुए हमें तमाम जो कार्य हैं वो करने होंगे। और हम देख पा रहे हैं इन तस्वीरों में कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो लोग यहाँ पहुँचे थे उनसे बातचीत करते हुए, जानकारी लेते हुए, विश्व की सबसे बड़ी बीमा योजना है आयुष्मान भारत की अगर बात की जाए, जिससे लगातार लोगों को लाभ मिल रहा है। प्रधानमंत्री ने शुरुआत में ही कहा कि स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत, ये हमको इसको साकार करके साकार करना है। और हमने अब से पहले भी देखा किस तरीके से स्वच्छ भारत की जो मुहिम है वो सफल रही और अब स्वस्थ भारत की जब हम बात करते हैं तो ऐसे में ये जो योजना है आयुष्मान भारत, ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है और इसीलिए जन जन तक इन योजनाओं का लाभ पहुंचे और उससे पहले जानकारी जो है लोगों को मिल सके, इसके लिए विकसित भारत संकल्प यात्रा की शुरुआत की गई। 15 नवंबर को इस योजना की शुरुआत हुई थी और अब एक महीने से अधिक का समय इस योजना को हो चुका है। जन जन तक अब इन योजनाओं का लाभ पहुंच रहा है और उसी के बारे में फिलहाल इन तस्वीरों में भी हम देख पा रहे हैं कि कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो जानकारी है, जो बातचीत है उनसे कर रहे थे, जानकारी ले रहे थे। और इसके बाद आपको बता दें खासतौर से काशी तमिल अगर बात की जाए संगमम जो 2023 का भी आयोजन किया जा रहा है, जिसका उद्घाटन अब से कुछ देर बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे नमो घाट पर। और यहाँ पे फ़िलहाल जो लाभार्थी हैं, जो लोग पहुँचे हैं, जो वंचित पात्र हैं खास तौर से जिन्हें लाभ नहीं मिल पा रहा था, उनको अलग-अलग योजनाओं से जोड़ा जा रहा है, उनको जानकारी दी जा रही है, जागरूक बनाया जा रहा है, जिससे भारत को हम जल्द से जल्द विकसित भारत की तरफ अग्रसर होता हुआ देख सकें।
वाराणसी की ये तस्वीरें, जहां कटिंग मेमोरियल कॉलेज के मैदान में अलग अलग स्टॉल्स हैं, योजनाओं को दर्शाती हुई वो प्रदर्शित की गई हैं। वहाँ पर जो आमजन हैं जानकारी लेने पहुँच रहे हैं और वहीं पर हम देख सकते हैं कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं पहुँचे, लोगों से बातचीत उन्होंने की। खासतौर से अगर शाम के कार्यक्रम की भी हम बात करें वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। काशी तमिल संगमम जो है, क्योंकि भावनात्मक और सांस्कृतिक रूप से काशी और तमिलनाडु जो हैं वो काफ़ी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ना सिर्फ धार्मिक और बल्कि धार्मिक आस्था की बात की जाए या कैसे जो एक जब एकता और विविधता की हम बात करते हैं उस दौरान ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। और हमने देखा कि कब से कोशिशें हुई कि जो विविधता है ना सिर्फ उसको दर्शाया जाए बल्कि जो भारत की, अखंड भारत की जो एकता है वो कैसे हम उसको और मजबूत कर सकते हैं। और उसी के तहत ये एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम शिक्षा मंत्रालय द्वारा जो आयोजित किया जा रहा है, लेकिन उससे पहले विकसित भारत संकल्प यात्रा के तहत जो कार्यक्रम है उसके बारे में जानकारी लेते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आप देख सकते हैं स्वास्थ्य शिविर का आयोजन यहाँ किया गया।